दोस्तों नमस्कार, आप सभी की फरमाइश पर आज हम एक ऐसे सेलिब्रिटी की बात करने वाले हैं जिसके एक ट्वीट ने दरअसल मोदी सरकार की नींद उड़ा दी है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार एक ट्वीट से क्या मोदी सरकार की नींद उड़ सकती है, तो बेशक उड़ चुकी है। उस शख्सियत का नाम आप थंबनेल पर पढ़ ही चुके होंगे, देख ही चुके होंगे, समझ गए होंगे। लेकिन रुकिए, वो एक सिर्फ पॉप सिंगर ही नहीं है बल्कि एक्ट्रेस भी है, वो सामाजिक कार्यकर्ता भी है, वो बिजनेस वुमन भी हैं। तो चलिए आज बात कर लेते हैं रिहाना की। जी हां, रिहाना की जन्म कुंडली हम आपको परोसने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले उनके नाम से शुरू करते हैं। तो नाम जो उनका पूरा है वो है रॉबिन रिहाना फेंटी। बहुत सारे लोग रियाना भी बोलते हैं, अपने अपने अनुसार आप दरअसल उनके नाम को उच्चारित कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर उनका नाम रिहाना ही आपको सोशल मीडिया पर नज़र आएगा। उनका उपनाम बहुत सारा है, बहुत सारे उनको निकनेम से जाना और पहचाना जाता है, लेकिन फिर भी हम कुछ एक उनके निकनेम आपको बताने वाले हैं। रीरी उन्हें कहा जाता है, कैरेबियन क्वीन उन्हें कहा जाता है, द बारबाडोस टॉप क्वीन उन्हें कहा जाता है और ऑफ ऑफ आदि वगैरह नाम से उन्हें जाना पहचाना जाता है। अब उनके डेट ऑफ बर्थ की हम बात कर लेते हैं कि वो कब पैदा हुई। तो 20 फरवरी यानी कि 20 फरवरी 1988 का उनका जन्म है, यानी कि तकरीबन हाल फिलहाल में वो 32 या 33 साल के बीच की हो चुकी हैं। अब वो कहाँ पैदा हुई, उनका जन्म स्थान कहाँ है वो भी सुन लीजिए। सेंट माइकल बारबाडोस में वो पैदा हुई है। और दरअसल हम सबको जब ये नाम आता है तो गैरी सोबर्स और कार्लोस ब्रेथवेट जैसे कई मशहूर जो खिलाड़ी हुए हैं वो यकायक याद आने लगते हैं। अब इनके एजुकेशन की अगर हम बात करें, इन्होंने कहाँ तक एजुकेशन ली है, तो पहले बता देता हूँ कि कॉलेज ड्रॉप आउट है, सिर्फ हाई स्कूल तक पढ़ी है। और जो इनके स्कूल का नाम है वो है चार्ल्स एफ ब्रूम मेमोरियल और आ, उसके बाद है कॉम मेरियर हाई स्कूल, और उसके बाद इन्होंने पढ़ाई छोड़ दी है। उसके बाद पिता का नाम है इनका रोनाल्ड फेंटी, जो एक वेयर हाउस में सुपरवाइजर थे। और इनकी स्टोरी बताऊंगा मैं इनके पिताजी की। उसके बाद इनकी माता का नाम मोनिका ब्रेथवेट है, जो एक रिटायर्ड अकाउंटेंट थी। चलिए अब इनके आगे हम बात कर लेते हैं, इनका व्यवसाय क्या है, ये क्या खासकर किस लिए जानी पहचानी जाती है। मैंने बता दिया है, पॉप सिंगर है, एक्ट्रेस है, बिजनेस वुमन है और भी बहुत सारे काम करती है, फैशन डिजाइनर वगैरह का भी काम ये करती हैं। इनका धर्म बताना आज मैं ज़रूरी समझूंगा। अभी तक मैं किसी सेलिब्रिटी का धर्म नहीं बताता था। क्यों बताना चाहूँगा? क्योंकि अधिकांश जो हमारे देश के भक्तजन हैं वो गूगल पर सर्च कर रहे हैं कि Rihanna is Muslim, Muslim connectivity Rihanna, यानी कि कहीं ना कहीं मुसलमान का एंगल खोजने की कोशिश रिहाना के नाम में कर रहे हैं। तो रिहाना नहीं नाम होते हुए उनका नाम रिहाना है और वो ईसाई धर्म से बिलोंग करती हैं, ये आपको बता, मुस्लिम नहीं है भैया, भक्त लोग समझ लीजिएगा। भाई बहन की बात करें तो इनके दो भाई हैं, ये यानी कि अपने पिता के तीन संतान हैं। रोरी और राजड़ फेंटी इनके दो भाई हैं। वैसे इनकी जो सौतेली माँ है उनके भी दो भाई और कुछ बहनें हैं और आगे मुझे पता नहीं है। इनके पसंदीदा सेलिब्रिटी की हम बात करें तो मेडोना है, मारिया कैरी है और बॉब मार्ले हैं। प्रेमी बॉयफ्रेंड की बात करें तो इनका लंबा चौड़ा इतिहास है। चलिए मैं आपको सन वाइज बताता जाता हूँ कि कब कब कौन कौन से बॉयफ्रेंड के संपर्क में आई है। इन्होंने अभी शादी नहीं की, ये सिर्फ कह सकते हैं लिव इन रिलेशनशिप में रहना पसंद करती हैं। तो पहले इनका 2001 से 2003 के बीच में जो अफेयर चला वो चला नेगस सिली के साथ। उसके बाद क्रिश्चियन ब्रून 2007 से 2013 तक इनके साथ रहे। फिर जोश हार्टनेस 2007 से 7 तक रहे और उसके बाद ट्रैक 2010 में रहे, रॉयन चिल 2011 से 12 में रहे। उसके बाद ये आनप रॉकी जो हैं वो 2013 में रहे, करीम बेंजेमा 2015 में रहे। और कई बार ऐसी भी जानकारी इनके निकल कर सामने आती है कि एक ही साल में ये दो दो के साथ कह सकते हैं डेट कर रही थी। चलिए ये उनका अपना निजी ज़िंदगी है। इनकी संपत्ति की बात करें तो 2019 में फॉर्ब्स जो मैगजीन होती है उसने छापा था, बताया था, मैं इस पर श्योर नहीं हूँ कि सबसे जो धनी म्यूजिशियन की बात करें तो उसमें रिहाना का नाम आ रहा था। उस वक्त 2019 में इनके पास 600 मिलियन डॉलर के आसपास संपत्ति थी, यानी कि भारतीय रुपए में अगर हम कन्वर्ट करें तो तकरीबन 4400 करोड़ रुपए के आसपास उनके पास संपत्ति थी। ये इनका पर्सनल कह सकते हैं कि बायोडेटा हो चुका है, इनका हमने पर्सनल ज़िंदगी के बारे में बात कर ली। अब इनके करियर पर आ जाते हैं। इसमें कुछ चीज़ें छूट सकती है जिसको मैंने लिया नहीं क्योंकि वो बहुत माइनर चीज़ें हैं कि इनके पास कितनी कारें हैं, कितने कुत्ते हैं, कितनी बिल्लियाँ, इनका हमने जिक्र नहीं किया। अब इनके करियर की बात कर लेते हैं। करियर बहुत शानदार रहा। करियर के पहले मैं आपको बता देता हूँ, दरअसल ये बहुत गरीब परिवार में पैदा हुई और इनके पिताजी शर, जो है शराब पीते थे, गांजा फूंकते थे या कह सकते हैं कि कोकीन वगैरह लेते थे। घर में लड़ाई झगड़ा खूब होता था माँ और पिता के बीच में और ये काफ़ी ज़्यादा परेशान रहती थी, टेंशन में रहती थी। इनके बारे में ऐसा भी कहा जाता है कि इन्होंने दरअसल दरअसल जो सड़कों पर शर्ट बेचने का काम होता है वो भी रिहाना ने किया है। तो रिहाना का सरदर्द काफ़ी होता था उस समय, वो ऐसा लगता था कि जैसे कोई ट्यूमर उन्हें हो गया है, लेकिन बाद में पता चला कि उनका जो सरदर्द है वो टेंशन की वजह से है। खैर उसी बीच में इन्होंने गाना शुरू किया। तो मैं आपको बता देता हूँ, जब रिहाना टीन टीन एज में पहुंची तो उन्होंने ज़िंदगी के तकलीफ़ों से कह सकते हैं पीछे छुड़ाने की कोशिश की और सब कुछ भुलाने के लिए उन्होंने फिर गाना गाना शुरू कर दिया, यानी कि सिंगिंग की तरफ उनका रुझान बढ़ने लगा। एक साथ में जो वो जहाँ जाती थी स्कूल में, उन्होंने एक ग्रुप भी बनाया था छोटा सा सिंगिंग का, उसी में वो आपस में गाया करती थी। एक दिन रिहाना को मशहूर English music producer Evan Rogers को ऑडिशन देने का मौका मिला। यहीं से इनकी ज़िंदगी बदली है। रिहाना की गायकी इवान को खूब पसंद आई और जो इवान है वो इन्हें अमेरिका लेके आ गए, अपने साथ रखा। इवान ने रिहाना को खूब तालीम दी, यानी कि जो भी संगीत की शिक्षा हो सकती है, गायकी की शिक्षा हो सकती है, वो इवान ने रिहाना को जम कर दी। रिहाना काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गई, काफ़ी ज़्यादा वो कह सकते हैं कि पावरफुल हो गई और संगीत के मामले में बहुत अच्छा उन्हें नॉलेज हो गया। अब हुआ क्या कि रिहाना को रोजर्स एक दिन दरअसल डेफ जैम के रिकॉर्ड्स लेके गए। ये बहुत बड़ा कह सकते हैं रिकॉर्ड्स माना जाता था अमेरिका में और है भी सही। वहाँ पर मशहूर रैपर जे जी के साथ इन्हें गाने का मौका मिला। जे जी को रिहाना की आवाज़ बहुत ज़्यादा पसंद आई और उन्होंने डेफ जैम रिकॉर्ड्स के लिए छः एल्बम रिहाना के लिए साइन कर लिए, यानी कि रिहाना को गाने का यहाँ से मौका मिलना शुरू हो गया। जो जेजी है वो काफ़ी ज़्यादा मशहूर रैपर माने जाते थे उस समय, तो रिहाना को उनकी आवाज़ कह सकते हैं कि पसंद आती थी, तो रिहाना की आवाज़ भी ये काफ़ी ज़्यादा पसंद करने लगे थे। पहला गीत यहाँ से शुरू होता है 2005 में इनका आया रिहाना का, उसका टाइटल था पॉन डे रिप्ले। उसके बाद लोगों को ये गाना बेहद पसंद आया और बिलबोर्ड में दूसरे नंबर पर पहुंच चुका था। यहीं से इनकी सफलता शुरू होती है। इसी साल रिहाना ने अपना पहला album music of the sun release किया और ये भी एल्बम काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ, या कह सकते हैं कि बिलबोर्ड 200 में टॉप 10 में ये शुमार हो गया। 2006 में ए लाई गर्ल करके एल्बम आया जो वो भी काफ़ी फेमस हुआ और तेरह देशों में रिहाना का ये एल्बम टॉप टेन के रैंक में पहुंच चुका था। उसके बाद 2007 में तीसरा एल्बम आया गुड गर्ल गॉन बैड, जो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ और पूरी दुनिया में इस जो एल्बम को, इस गीत को काफ़ी सराहा गया और लोगों ने रिहाना को पसंद करना शुरू कर दिया। उसकी आवाज़ के लोग दीवाना हो गए। उसके बाद लंबी चौड़ी एक हिस्ट्री है कि ये ये एल्बम आया, लेकिन मैं ज़्यादातर नाम ना बताता हूँ, कुछ एक का नाम आपको बता देता हूँ। इनका सबसे मशहूर जो गीत है वो अम्ब्रेला है। मैंने भी एक दो दफ़ा सुना है हाल दो तीन दिन पहले ही, इसके पहले मैंने नहीं सुना था। आप भी सुनना, काफ़ी अच्छा है। जिसे रेफर जेजी ने भी कुछ समय के लिए गाया, हल्का सा पार्ट है जिसमें जेजी की आवाज़ है, इसलिए भी इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया है। उसके बाद अनफेथफुल आया इनका एल्बम, फिर ब्रेक इट ऑफ आया, फिर टेक एबो आया, फिर डोंट स्टॉप द म्यूज़िक आदि वगैरह इनके एल्बम आते रहते हैं जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होते हैं, हम सभी को पता है। चलिए अब इनके पुरस्कार की बात कर लेते हैं। कुछ लोग इनको कह सकते हैं कि कह रहे हैं कि अरे कोई औकात नहीं है, ये तो कपड़े उतार के डांस करते हैं, ये तो फलाना है। कुछ लोग कहते हैं कि हमारे कंगना से तो बेहतर ही है, तो मैं आपको बता देता हूँ।
पुरस्कार जो होता है, जो इन्हें अवार्ड मिले हैं, तो नौ बार ग्रैमी अवार्ड इन्हें मिल चुका है। ये सबसे अहम बात है कि नौ बार ग्रैमी अवार्ड ये जीत चुकी है। छः बार ये गिनीज वर्ल्ड बुक में इनका नाम शामिल हो चुका है। साथ ही रिहाना को तेरह बार अमेरिकन म्यूजिक अवार्ड और बारह बार बिलबोर्ड म्यूजिक अवार्ड मिल चुका है। ये अपने आप में बहुत बड़े अवार्ड है जिनका मैंने नाम लिया है। यानी कि इस लेवल तक पहुंचने के लिए जो रैपर होते हैं, सिंग, सिंगर होते हैं, वो पूरी ज़िंदगी खपा देते हैं तब पहुंच पाते हैं। लेकिन रिहाना ने दस बारह साल में ये मुकाम छू लिया। चलिए उसके बाद विवाद की बात कर लेते हैं कि रिहाना कब कब विवादों में रही है। तो हाल फिलहाल में हम किसानों की बात कर लेते हैं कि किसानों के समर्थन में जो उन्होंने ट्वीट किया उससे काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में आ गई। पहले भारत के कुछ लोग, कुछ लोग नहीं, अधिकांश शायद नहीं पहचानते होंगे रिहाना को, लेकिन जैसे ही उन्होंने किसान समर्थन में अपना ट्वीट किया, अब देश में उनका नाम का डंका बज रहा है। यानी कि यहाँ तक कि, कि मोदी सरकार के जो विदेश मंत्रालय, उनको भी इस ट्वीट के चलते जवाब देना पड़ा है, अपना एक बयान जारी करना पड़ा है कि विदेशी ताकतें इसमें कह सकते हैं हस्तक्षेप न करें, हमारा आंतरिक मामला है। तो पहला विवाद तो यही है, काफ़ी ज़्यादा विवादों में है भारत में, इनके नाम के पुतले फूंके जा रहे हैं, बाइकआउट करने की भी सलाह दी जा रही है, ये भक्त टाइप के लोग कर रहे हैं। खैर उसके बाद अपने बॉयफ्रेंड क्रिस्टन ब्रून के साथ भी इनका कुछ झगड़ा हो गया था, कुछ अश्लील तस्वीरें इनकी पुलिस ने उस समय वायरल कर दी थी और उनके बॉयफ्रेंड को पुलिस वालों ने पकड़ लिया था, कैद कर लिया था, या कह सकते हैं जेल भेज दिया था। उस समय भी इनका एक जो शो था वो जो है कैंसिल हो गया था किसी कारण से, मतलब उनका झगड़ा हो गया था उनके बॉयफ्रेंड से, सुर्खियों में रहा था वो। उसके बाद रिहाना ने अमेरिकी दो म्यूजिक कंपनियों को कोर्ट में घसीट ले गई थी और उनसे पैंतीस मिलियन डॉलर का कह सकते हैं कि मुआवजा मांगा था, क्योंकि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया था रिहाना के साथ। लेकिन फिर बाद में ये कोर्ट के बाहरी मामला सुलझ गया दस बिलियन डॉलर में, बिलियन नहीं मिलियन डॉलर में, सॉरी। उसके बाद म्यांमार में जो तख्ता पलट हुई है, सेना ने वहाँ पर कब्जा कर लिया है, आंग सान सू जो है उनको हटा दिया है, मतलब हटा नहीं दिया, उनको जेल के भीतर डाल दिया, नज़रबंद कर दिया, उस पर भी इन्होंने ट्वीट किया था। जो अमेरिका में पुलिस के जो बर्बरता देखी गई थी, जो एक अफ्रीकी व्यक्ति को कह सकते हैं कुचल दिया था अपने घुटनों के माध्यम से, उसको ख़त्म कर दिया था, उस समय भी इन्होंने ट्वीट किया था, उस समय भी ये सुर्खियों में आई थी। तो इस तरह इनका कह सकते हैं सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहती है, जहाँ जहाँ इन्हें बोलने की ज़रूरत रहती है वहाँ वो बोलती हैं। अब बात कर लेते हैं इनके फॉलोअर के, तो फॉलोअर इनके काफ़ी ज़्यादा हैं, यहाँ तक कि हमारे देश के मोदी जी कहीं भी लाइन में नहीं लगते हैं। खैर इंस्टाग्राम पे इनके जो फॉलोअर है वो नब्बे दशमलव तीन मिलियन है, और नाइनटीन पॉइंट थ्री मिलियन इनके इंस्टाग्राम पर फॉलोअर है। ट्विटर पर एक सौ एक मिलियन फॉलोअर हैं, फेसबुक पर इक्यासी मिलियन हैं। ये इनके फॉलोअर की तादाद में, यानी कि रिहाना को कितने लोग पसंद करते हैं उनके फॉलोअर से आप अनुमान लगा सकते हो कि। और उसके बाद ऐसा बताया जा रहा है कि जैसे इन्होंने किसानों के लिए ट्वीट किया तो इनके दस लाख ट्विटर पर फॉलोअर बढ़ चुके हैं।
अब कुछ खास बातें और कर लेते हैं रिहाना के बारे में, शायद आपको बताना ज़रूरी है, मेरे हिसाब से, मैंने अपने हिसाब से नोट किया है। इन्होंने कोरोना काल में अपने एनजीओ की मदद से 36 करोड़ रुपए जुटाए थे और दरअसल कोरोना काल में जो इस बीमारी से निपटने के लिए मदद की है। 36 करोड़ रुपए एनजीओ के माध्यम से जुटाने जुटाने का इन्होंने काम किया था। साथ ही इन्होंने खुद डोनेट 2 मिलियन डॉलर उस समय किए थे ताकि कोरोना में मदद मिल सके, हेल्प मिल सके सरकार को। अब रिहाना अपनी कमाई का ज़्यादातर हिस्सा दान कर देती हैं। उन्होंने 2012 में क्लारा लायोनेल फाउंडेशन की स्थापना की और ये जो उनका फाउंडेशन है ये दुनिया भर के में जो शिक्षा से पिछड़े हुए हैं, जैसे अफ्रीकन देश हो गए, जो छोटे-छोटे मुल्क हैं वो शिक्षा के मामले में पिछड़े हुए हैं, स्वास्थ्य के मामले में पिछड़े हुए हैं, उनकी हेल्प करता है, उन्हें आर्थिक मदद पहुंचाता है। तो यानी कि ये जितना कमाती है उसमें से बहुत सारा जो धन है वो डोनेट भी करती है अच्छे कामों के लिए, यानी कि वो सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में भी पहचान बना चुकी हैं। तो ये था रिहाना के बारे में पूरा ब्यौरा। उनकी जन्म कुंडली आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। अगर कुछ चीज़ें छूट गई हो तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि उनका जो हिस्ट्री है वो काफ़ी लंबी चौड़ी है। मैं चाहता था कि शॉर्ट में सारी जानकारी आपके सामने रखूं, लेकिन फिर भी अधिकांश उनकी जो मेन बातें हैं वो हमने कवर कर ली। अगली बार आप किसकी जन्म कुंडली देखना चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको कुछ इसी तरह के सेलिब्रिटी की जन्म कुंडली इस चैनल पर आगे भी मिलती रहेगी। नमस्कार।